Good morning and welcome to StudyIQ PCS. स्वागत है आप सबका studyiq pcs के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों जून 2024, जी हाँ, दो, जून 2024 का जो मध्य प्रदेश का current affairs है वो यहाँ पर हम लोग आज डिस्कस करेंगे। तो जून जो आपका 2024 है उसके current affairs को यहाँ पर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। ये जो डिस्कशन होगा थ्रू एमसीक्यू होगा, एमसीक्यू के बेसिस पर हम लोग ये डिस्कशन आपके सामने रखेंगे। इस डिस्कशन में आपके कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज होंगे, उन इंपॉर्टेंट एमसीक्यू के बेसिस पर हम लोग महीने भर की जो इंपॉर्टेंट खबरें हैं, महीने भर के जो इंपॉर्टेंट इवेंट्स हैं जो आपके सिलेबस से रिलेट करते हैं, उनको यहाँ पर हम लोग देखने का प्रयास करेंगे। तो चलिए चलते हैं आपके एमसीक्यू मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो हैं, जो current affairs पर बेस्ड हैं, 2024 जून का current affairs है ये, और इसको हम लोग आज यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए <clears throat> सबसे पहले देखते हैं आज का अपना पहला क्वेश्चन। आज का पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। 18वीं लोकसभा के आम चुनावों में इंदौर में नोटा का सबसे अधिक उपयोग हुआ। बिल्कुल सही है। क्यों? क्योंकि जो कांग्रेस के उम्मीदवार थे बाद में उन्होंने भी क्या कर दी थी, चुनाव के पहले ही उन्होंने पार्टी चेंज कर ली, विधायक दूसरे पार्टी में चले गए, है ना। तो उसके बाद जो कांग्रेस पार्टी के जितने भी वोटर्स थे उन्होंने सबने नोटा का बटन दबाया, जिस कारण यहां पर नोटा का सबसे ज्यादा उपयोग हुआ। ठीक है, तो पहला स्टेटमेंट पूरी तरीके से सही है। दूसरा क्या कह रहा है, नोटा का विकल्प, नोटा मतलब होता है नॉन ऑफ the above, विकल्प पहली बार 2014 के आम चुनाव में पेश किया गया था। दोनों ही सही है, उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब यहां पर याद रखिएगा, नॉन ऑफ the above देने का मतलब क्या है, नोटा का मतलब क्या था। नोटा का मतलब यह है कि बहुत सारे लोग क्या होते हैं कि जब उनके पास कोई उन, उनके पसंद का उम्मीदवार चुनाव में नहीं होता है तो वो वोट डालने नहीं जाते हैं, जिससे वोटिंग परसेंटेज क्या होता है, कम हो जाता है। तो इस वोटिंग परसेंटेज के कम होने की समस्या को लेकर क्या किया गया, यहां पर व्यवस्था की गई कि भाई नोटा होगा और आपको यदि उम्मीदवार पसंद नहीं है तो आप नोटा को वोट दे दीजिए। ठीक है, हालांकि नोटा को आपके किसी उम्मीदवार से ज्यादा भी वोट मिल जाए तो कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। मतलब सबसे ज्यादा वोट भी यदि नोटा को मिल जाए तो नोटा के बाद जो दूसरे नंबर पर उम्मीदवार होगा उसी को जीता हुआ माना जाएगा। लेकिन केवल और केवल वोटिंग परसेंटेज बढ़ाने के हिसाब से ये कह सकते हैं कि एक महत्वपूर्ण कदम है। ठीक है, तो यहां पर आप देखेंगे टोटल 2,18,674 वोट मिले। ठीक है, आपके किसको, नोटा को। इंदौर लोकसभा सीट पर डाले गए कुल वोटों में से 16.28% नोटा को मिले, जो आज तक का सर्वाधिक है, ये भी आपको दिमाग में रखना है। ठीक है, उसके अलावा यहां पर राष्ट्रीय स्तर पर कुल 5,33,705 वोटरों ने नोटा को चुना, जिसमें सबसे अधिक 2,18,674 वोट इंदौर की सीट पर दर्ज किए गए। ठीक है, चलिए अगला, भारत में प्रोजेक्ट चीता के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। It involves the transfer of cheetah from South Africa and Namibia to Kuno National Park, बिल्कुल सही है। यह परियोजना राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण द्वारा मध्य प्रदेश वन विभाग और भारतीय वन्य जीव संस्थान वर्ल्ड भारतीय वन्य जीव संस्थान यानी कि इंडियन वाइल्ड लाइफ इंस्टीट्यूट के सहयोग से कार्यान्वित की गई है। ये बात भी आपको याद रखना है, दोनों ही स्टेटमेंट पूरी तरीके से सही हैं। ठीक है, यानी कि आप जानते हैं कि पहले तो आपके 17 सितंबर 2022 को और फिर उसके बाद आपके 19 फरवरी 2023 को, ठीक है, क्रमशः चीते लाए गए कहां से? आपके अफ्रीका और नामीबिया से, ठीक है। तो ये बात बिल्कुल सही है और ये और ये दोनों स्टेटमेंट सही है। उत्तर हो जाएगा option number C, option number C is your right answer, ठीक है। इस परियोजना का पहला चरण 2022 में शुरू हुआ। इस परियोजना का उद्देश्य देश में उन्नीस सौ बावन जो हमारा चीता है, ठीक है, जो टाइगर है, वो उन्नीस सौ बावन में ही विलुप्त घोषित कर दिया गया था, ठीक है, एक्सटिंक्ट कैटेगरी में रखा गया था, ठीक है। और उस कैटेगरी से आपके विलुप्त घोषित किए गए चीतों की आबादी को बहाल करना, मतलब फिर से चीतों को भारत में पुनर्स्थापित करने की बात यहां पर की गई है, ठीक है। पालपुर कोनो नेशनल पार्क की बात करें जहां पर इनको शिफ्ट किया गया है, वो कहां है? श्योपुर में है। ये बात भी आपको दिमाग में रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? स्पॉट वैलिड ईगल उल्लू के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, ठीक है। यह केवल भारत में ही स्थानिक है, मतलब ये कहा जा रहा है it is endemic to India only, it is mainly nocturnal, मतलब यह रात्रिचर है, इट इज सॉलिटरी वर्ड। यहां पर यदि आप देखेंगे तो यहां पर इस तरह से इस प्रश्न का उत्तर यदि हम देखें तो यहां पर आपको क्या मिलेगा? सभी तीन, मतलब ये, ये और ये। जब इस तरह के प्रश्न होते हैं तो यहां पर आपके प्रश्न देने का मतलब है कि आपको मैक्सिमम इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करा दी जाए, और मैक्सिमम इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराने के हिसाब से देखा जाए तो तीनों ही स्टेटमेंट क्या है? सही है, ठीक है। तीनों ही स्टेटमेंट पूरी तरीके से क्या है? सही है। हाल ही में पेंच टाइगर रिजर्व महाराष्ट्र में स्पॉट वैलिड ईगल उल्लू को देखा गया था। आमतौर पर भारत, श्रीलंका, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश और दक्षिण पूर्व एशिया के कुछ हिस्सों में ये क्या होता है? पाया जाता है। ये बात आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आईयूसीएन की कैटेगरी की यदि हम बात करें तो आईयूसीएन इसको किस, किसमें रखा गया था? कंजर्वेशन स्टेटस में, संरक्षण स्थिति में रखा गया है। लीस्ट कंसर्न, ठीक है। आईयूसीएन की कितनी कैटेगरी होती है? नौ कैटेगरी होती है। नौ कैटेगरी में से लीस्ट कंसर्न कैटेगरी में रखा गया है। आईयूसीएन की बात करें तो आईयूसीएन की स्थापना कब होती है? 1948 में, ठीक है। आईयूसीएन का पूरा फॉर्म, फुल फॉर्म क्या है? International Union for Conservation of Nature. International Union for Conservation of Nature इसका पूरा नाम है। ये बात भी आपको दिमाग में रखनी है, ठीक है। और वन्य जीव संरक्षण अधिनियम कब लाया गया था, ये भी यदि पूछ लिया जाए आपसे तो वन्य जीव संरक्षण अधिनियम आपका कब आया था? 1972 में आया था। ये बात भी आपको दिमाग में रखनी है। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम यानी वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन एक्ट जो आया था 1972 में आया था, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, ठीक है। Consider the following statement, consider the following statement, consider the following statement. चलिए पहला क्वेश्चन क्या है? The Tapti river rise in the second longest west flowing river in India. Tapti नदी भारत में पश्चिम की ओर बहने वाली दूसरी सबसे लंबी नदी है। तो सबसे लंबी कौन सी है? नर्मदा है। दूसरी बिल्कुल ये सही है। ताप्ती नदी केवल गुजरात और मध्य प्रदेश राज्यों से बहती नहीं, ये गुजरात, ठीक है, प्लस महाराष्ट्र प्लस एमपी, तीनों में बहती है। यह अरब सागर में खंबात की खाड़ी में गिरती है, बिल्कुल सही है। एक और तीन इसका क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा। One and three is your right answer. Tapti कहां से निकलती है? तो ताप्ती मध्य प्रदेश के बैतूल, मध्य प्रदेश के बैतूल जिले के मुल्ताई पहाड़ी से निकलती है, ठीक है, बैतूल जिले के मुल्ताई पहाड़ी से निकलती है। और मुल्ताई पहाड़ी से निकलने वाली इस नदी की जो लंबाई है 724 किलोमीटर है, 724 किलोमीटर। और ये 724 किलोमीटर महाराष्ट्र, गुजरात और मध्य प्रदेश में बहती हुई आपके खंभात की खाड़ी अरब सागर में क्या हो जाती है, समाहित हो जाती है, गिर जाती है। ये बात आपको याद रखनी है। इसके अलावा आपको याद रखना है कि ताप्ती जो है, ताप्ती जो है वो सतपुड़ा के दक्षिण में बहती है, सतपुड़ा के दक्षिण में बहती है और सतपुड़ा से ही निकलती है, बेसिकली सतपुड़ा से ही निकलती है। और सतपुड़ा की यदि हम बात करें तो सबसे ऊपर आप देखेंगे तो विंध्य मिलेगा आपको, मध्य प्रदेश के कॉन्टेक्स्ट में विंध्य, विंध्य के बीच में फिर आपको नर्मदा मिल जाएगी, फिर आपको सतपुड़ा मिल जाएगा और फिर यहीं से क्या मिल जाएगी, ताप्ती मिल जाएगी, ठीक है। तो ये बात आपको दिमाग में रखनी है। ताप्ती मध्य प्रदेश की दक्षिणी सीमा का निर्धारण भी करती है। Tapti determine the southern boundary of the Madhya Pradesh, ठीक है। मध्य प्रदेश की दक्षिणी सीमा का निर्धारण किसके द्वारा किया जाता है? मध्य प्रदेश की दक्षिणी सीमा का निर्धारण आपके ताप्ती नदी के द्वारा किया जाता है। ये बात आपको ध्यान में रखनी है। चलते हैं आगे और बात करते हैं आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन की। यहां पर सारी बातें जिस यहां पर लिखी हुई हैं सब मैंने आपको बता दी हैं, यहां पर कुछ भी ऐसा नहीं लिखा हुआ है जो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो, ठीक है। और जो भी इंपॉर्टेंट है वो मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। इसे नर्मदा की जुड़वा या दास माना जाता है, ये जरूर याद रख लीजिएगा। It is regards the Narmada's twin, और इसको हम क्या कहते हैं, नर्मदा ट्विन कहते हैं, बस इतना याद कर लीजिएगा बस, उसके अलावा कुछ भी यहां पर करने की आवश्यकता नहीं है। Which of the following district in the Madhya Pradesh to be installed the country's largest ethane cracker project? सबसे बड़ी ईथेन क्रैकर प्रोजेक्ट कहां पर लगाया गया है, ये आपसे पूछा जा रहा है। ऑप्शंस क्या है, सीहोर, विदिशा, ग्वालियर, ठीक है, सीहोर, विदिशा, ग्वालियर और उसके साथ साथ क्या है, श्योपुर। सीहोर, विदिशा, ग्वालियर, श्योपुर। सीहोर डिस्ट्रिक्ट में इसको लगाया गया। कहां लगाया गया सर? सीहोर डिस्ट्रिक्ट में इसको लगाया गया। सीहोर डिस्ट्रिक्ट में ईथेन क्रैकर प्रोजेक्ट, यानी कि सीहोर जिले में क्या किया गया है, ईथेन क्रैकर प्रोजेक्ट लगाया गया है, ठीक है। यहां पर आप देख सकते हैं मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने गेल इंडिया लिमिटेड द्वारा सीहोर जिले की आष्टा तहसील, आष्टा तहसील में देश की सबसे बड़ी ईथेन क्रैकर परियोजना स्थापित करने को मंजूरी दे दी गई है, ठीक है। तो ये किसके द्वारा की गई है, गेल इंडिया लिमिटेड द्वारा, ये भी आपको दिमाग में रखना है, ठीक है। Gas authority of India limited, GAIL, ठीक है। आगे चलते हैं। Consider the following statement. The first general election under the new Constitution of India were held during the year 1951-52. That is absolutely correct.
The farmers of the Indian, the framers of the Indian Constitution relied on the British pattern of parliament rather than American pattern. दोनों ही पूरी तरीके से सही हैं। अब आपके दिमाग में हो सकता है कि भाई दोनों ही सही हैं तो हमने अमेरिकन पैटर्न को क्यों नहीं अपनाया, ऐसा भी क्वेश्चन हो सकता है। हमने ब्रिटिश पैटर्न को क्यों नहीं अपनाया? तो आप जानते हैं कि पिछले दो तीन, तीन सौ सालों से, ठीक है, पिछले 300 सालों से यदि हम बात करें तो भारत में किसका शासन चल रहा था? ब्रिटेन का शासन ही चल रहा था। तो ब्रिटेन की प्रणाली, ब्रिटेन का जो सिस्टम था उससे हम थोड़ा सा फ्रेंडली हो चुके थे, इसलिए हमने ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन के सिस्टम को अपनाया। जैसे हमारे यहाँ संसद होती है, उनके यहाँ भी जो पार्लियामेंट होती है वो भी क्या है, बाई कैमरल है, ठीक है, ये भी क्या है, द्विसदनीय है। कैसी है? द्विसदनीय है। और ये भी क्या है, बाई कैमरल आपको देखने को मिलेगी। कैसे देखने को मिलेगी? बाई कैमरल यानी कि द्विसदनीय आपको देखने को मिलेगी। ये बात आपको दिमाग में रखनी है। उत्तर क्या हो जाएगा? बोथ वन एंड टू। जिस प्रकार से हमारे यहाँ लोकसभा और राज्यसभा होता है उसी प्रकार से वहां पर house of commons and house of lords होते हैं। हमारे यहाँ हाउस ऑफ कॉमन, जैसे हमारे यहाँ लोकसभा होती है वैसे उनके यहाँ हाउस ऑफ कॉमन होता है, जैसे हमारे यहाँ राज्यसभा होती है वैसे वहां हाउस ऑफ लॉर्ड्स होते हैं। सेम उसी प्रकार से जैसे हमारे यहाँ राष्ट्रपति होता है, उनके यहाँ महारानी या महाराजा होते हैं, जिसको क्या कहा जाता है, जिसको क्राउन कहा जाता है। ये बात भी आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। आगे चलते हैं और बात करते हैं आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन की, ठीक है। ये पूरी चीजें लिखी हुई हैं जो मैंने आपको बता दी है ना। Next, Chief Minister Doctor Mohan Yadav started the PM Shri Tourism Air Service with the aim of improving connectivity to tourist destination between which cities? मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने किन शहरों के बीच पर्यटन स्थलों को कनेक्टिविटी बेहतर बनाने के उद्देश्य से पीएम श्री पर्यटन हवाई सेवा, पीएम श्री पर्यटन कहां गया, ठीक है, पीएम श्री पर्यटन हवाई सेवा की शुरुआत करी है। भोपाल से इंदौर, जबलपुर से ग्वालियर, भोपाल से जबलपुर या फिर भोपाल से ग्वालियर। देखिए यहां पर यदि हम बात करें तो इसका उत्तर हो जाएगा भोपाल से जबलपुर, ठीक है, भोपाल से जबलपुर ये स्टैब्लिश किया गया है, ठीक है। तो पर्यटन स्थलों तक कनेक्टिविटी बढ़ाने के उद्देश्य से मुख्यमंत्री जो डॉक्टर मोहन यादव हैं उनके द्वारा पीएम श्री पर्यटन हवाई सेवा की शुरुआत करेंगे। भोज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर भोपाल से जबलपुर के लिए पहली उड़ान से इसका शुभारंभ होगा। जो भोपाल में भोज, राजा भोज जो हवाई अड्डा है वहां से, ठीक है, जो डुमना एयरपोर्ट है जबलपुर में है, उसका नाम हालांकि रानी दुर्गावती के नाम पे कर, किए जाने की बात की जा रही है, ठीक है, तो वो बात भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। चलो, गांधी सागर वन्यजीव अभ्यारण्य के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। गांधी सागर अभ्यारण्य मध्य प्रदेश के मंदसौर और नीमच जिलों की उत्तरी सीमा पर स्थित एक वन्यजीव अभ्यारण्य है, बिल्कुल सही है। चंबल नदी अभ्यारण्य चंबल नदी अभ्यारण्य से होकर गुजरती है। चलो गांधी सागर के कॉन्टेक्स्ट में बात करें तो चंबल नदी पर जो आपकी क्या है, चंबल नदी पर जो जल विद्युत परियोजना है उसमें भी गांधी सागर का नाम आता है। और यहां पर गांधी सागर अभ्यारण्य जो है वो मंदसौर में देखने को मिलता है और मंदसौर के साथ साथ नीमच का जो उत्तरी सीमा है वहां पर आपको देखने को मिलता है। पहला स्टेटमेंट पूरी तरीके से सही है। और जैसे ये आपका गांधी सागर अभ्यारण्य है तो गांधी सागर अभ्यारण्य से ही चंबल नदी भी क्या होती है, निकलती। अब चंबल नदी की बात करें तो ओरिजिन की बात करें तो जाना पाव पहाड़ी महू से वो निकलती है, ठीक है। और उसके साथ साथ ये आपके उत्तर पश्चिम की ओर बहती हुई, याद रखिएगा, आपके मध्य प्रदेश की उत्तर पश्चिमी सीमा का निर्धारण करती है। और एक बात और याद रखना है, आपके उत्तरी क्षेत्रों पे बीहड़ों का भी निर्माण करती है, ये बात भी आपको दिमाग में रखनी है। उनके बीहड़ों के निर्माण के पीछे का रीजन क्या है? अवनालिका अपरदन, जिसको हम गली इरोजन के नाम से जानते हैं। तो उत्तर क्या हो जाएगा? Option number C, both one and two are right, ठीक है। तो ये चीज आपको दिमाग में रखनी है। अब आगे चलते हैं, कान्हा टाइगर रिजर्व कहां है भाई? मंडला में है, ठीक है, मंडला में है। और इसको सबसे पहले 1974 में 1974 में प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल किया गया था। मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा नेशनल पार्क भी है, अप्रॉक्सीमेटली 943 स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ है। भूर सिंह द बारह सिंघा यहाँ का मैस्कॉट भी है, शुभंकर जारी करने वाला एकमात्र मध्य प्रदेश का क्या है, नेशनल पार्क है। ये बात आपको ध्यान में रखनी है। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा है, सही बात है। इसे उन्नीस सौ तिहत्तर में कान्हा टाइगर रिजर्व घोषित किया गया, बिल्कुल सही है। यह भारत का पहला बाघ अभ्यारण्य जिसमें आधिकारिक तौर पर शुभंकर भूर सिंह द बारह सिंघा पेश किया है, मैंने अभी अभी बताया। यह मध्य प्रदेश के मंडला और बालाघाट जिलों में आता है, बालाघाट जिलों में नहीं आता, सिर्फ मंडला में आता है। तो एक दो तीन आपका सही उत्तर है, लेकिन यहां पर उत्तर है नहीं, तो फिर इस हिसाब से आपका आंसर चौथा भी हो जाएगा। तो मंडला और बालाघाट, थोड़ा सा क्षेत्र बालाघाट में आप इसको रख सकते हैं, ठीक है। वैसे बेसिकली ये मंडला में ही आता है, थोड़ा सा हिस्सा बालाघाट में आता है, तो इसको वन टू थ्री फोर ऑप्शन नहीं है, तो ऑप्शन यदि वन टू थ्री होता तो वन टू थ्री के साथ ही हम जाते, क्योंकि बालाघाट में बहुत कम क्षेत्र इसका देखने को मिलता है, ठीक है। Next question, consider the following statement. पिछले पांच वर्षों में मध्य प्रदेश में आम की खेती का क्षेत्रफल लगातार घट रहा है। पिछले पांच वर्षों में मध्य प्रदेश में आम का उत्पादन लगातार घट रहा है। यहां पर आप याद रखिएगा, यहां पर यदि हम <clears throat> यदि हम बात करें तो दोनों ही स्टेटमेंट गलत हैं। पिछले आठ वर्षों में आम का उत्पादन और क्षेत्र लगातार बढ़ रहा है। 2016-17 में उत्पादकता 13.03 मीट्रिक टन थी और अभी वर्तमान में कितनी हो गई, 14.6 मीट्रिक टन हो गई है। मतलब ये दोनों ही स्टेटमेंट उल्टा लिखे हुए हैं। ऑप्शन नंबर आपका, सॉरी ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी आपका सही उत्तर होगा, ना तो एक और ना ही दो, ठीक है, नाइदर वन नॉट टू। चलो निम्नलिखित जोड़ों पर विचार कीजिए। नूर जहां, ठीक है, मियाजाकी, सुंदरजा। अब ये क्या है, उपरोक्त में से कितने जोड़े सही ढंग से सुमेलित हैं। चलो consider the following pairs, mango varieties हैं, दूसरी तरफ ओरिजिन आपसे पूछा जा रहा है। देखो सुंदरजा आपको कहां मिलता है, ये भी मध्य प्रदेश में मिलता है। नूर जहां भी अलीराजपुर के आसपास मिलता है, है ना। तो यहां पर यदि आपसे पूछा जा रहा है कौन सा, एक तरह से कह सकते हैं कि आपका आ, क्या कह रहा है, करेक्टली मैच है। तो यहाँ पर आप देखें नूर जहां जो है लराजपुर जिले के कट्ठीवाड़ा के नूर जहां आम का वजन 500 ग्राम से लेकर 2 किलो तक हो सकता है। इसका पौधा अफगानिस्तान से गुजरात होते हुए मध्य प्रदेश आया था। कट्ठीवाड़ा में इसकी सैंतीस किस्में देखने को मिलती हैं। पेड़ की ऊंचाई 60 फीट तक होती है और कहते हैं बीज का जो दाना होता है वो इसमें नहीं होता है। ठीक है, तो ये वाला तो सही है, नूर जहां वाला बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, नूर जहां वाला बिल्कुल सही हो जाएगा। अब बात करें मियाजाकी की, तो मियाजाकी के बारे में बात करें तो इसकी एक आम की कीमत बीस हजार रुपए तक पहुंच जाती है। अंतरराष्ट्रीय बाजार में इसकी कीमत तीन लाख रुपए किलो तक है। इसका रंग लाल होता है। आम का वजन 900 ग्राम से डेढ़ किलो तक हो सकता है। यह क्या है, जापानी किस्म है जो थाईलैंड और फिलीपींस में भी मिलती है। ठीक है, और उसके बाद इस एक है सुंदरजा। सुंदरजा रीवा के गोविंदगढ़ में उगाए जाने वाले सुंदरजा आम को भौगोलिक संकेतक जीआई टैग भी मिला हुआ है। उन्नीस सौ अड़तीस में सुंदरजा पर डाक टिकट जारी हो चुका है। ठीक है, तो यहां पर याद रखिएगा ये थाईलैंड से नहीं है, ये रीवा मध्य प्रदेश से है। इसको जीआई टैग भी मिल चुका है। क्या मिल चुका है, जीआई टैग। अब आप कहोगे जीआई टैग क्या है, तो ज्योग्राफिकल इंडिकेशन यानी भौगोलिक सूचक यहां पर इसको दिया, भौगोलिक संकेतक इसको दिया जा चुका है। ठीक है, ऊपर के दो बिल्कुल सही हैं, उत्तर हो जाएगा केवल दो जोड़े सही हैं, तीसरा जोड़ा सही नहीं है। ये बात आपको ध्यान में रखनी है। चलते हैं आगे और बात करते हैं आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ठीक है, consider the following sports persons, Aishwarya Pratap Singh Tomar, Sushila Chanu, Prachi Yadav. Madhya Pradesh के उपरोक्त खिलाड़ियों में से किसने को 2024 में अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया? इनको भी किया गया, इनको भी किया गया, इनको भी किया। पैरा कैनोइंग, ठीक है, और ये हॉकी, ठीक है, एकेडमी से रिलेट करती हैं, ठीक है, हैं मणिपुर की, लेकिन मध्य प्रदेश के हॉकी एकेडमी ग्वालियर से रिलेट करती हैं। ऐश्वर्य प्रताप सिंह शूटिंग से हैं और ये कहां से हैं? खरगोन से हैं भाई। इनको भी क्या किया गया है? अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, यानी कि तीनों ही अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित हैं। अर्जुन पुरस्कार क्या है? आपके राष्ट्रीय पुरस्कार हैं। 1961 में क्या हुई थी? शुरुआत हुई थी अर्जुन पुरस्कार की, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका उत्तर हो जाएगा आपका उपरोक्त तीनों, ठीक है। ये देखिए शूटिंग ऐश्वर्य प्रताप सिंह है ना, फिर है हॉकी खिलाड़ी सुशीला चानू और फिर है पैरा कैनोइंग खिलाड़ी प्राची। चलो प्राची यादव ग्वालियर से हैं। How many medals won the Madhya Pradesh in thirty seventh national games in Goa? Goa में थर्टी सेवेंथ हुई है, थर्टी एट्थ कहाँ होंगे ये भी आप याद रखिएगा, थर्टी एट्थ वाले होंगे आपके उत्तराखंड में, ठीक है। थर्टी एट्थ वाले कहाँ होंगे? उत्तराखंड में होंगे। यहां पर टोटल पदकों की संख्या कितनी बताई गई है? 112 बताई गई है, जिसमें 37 स्वर्ण, 36 रजत और उनतालीस कांस्य हैं। यहां पर आपका उत्तर क्या हो जाएगा? 112, ठीक है, जिसमें गोल्ड मेडल कितने हैं? सैंतीस हैं, सैंतीस स्वर्ण हैं, छत्तीस रजत हैं और उनतालीस कांस्य पदक जीतकर तालिका में कौन से स्थान पर रहा भारत? मध्य प्रदेश चौथे स्थान पर, फोर्थ प्लेस पर रहा, फोर्थ प्लेस पर थर्टी सेवन, ठीक है, थर्टी सिक्स और थर्टी नाइन। ये क्या है? ये आपके गोल्ड हैं, ये आपके सिल्वर हैं और ये आपके ब्रॉन्ज हैं। ये भी आपको दिमाग में रखना है। इसका उत्तर कितना हो जाएगा? 112।
ठीक है, तो इस तरीके से इस प्रश्न का उत्तर भी आपको मिल चुका है। अब हम चलते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। मध्य प्रदेश सरकार ने वर्ष 2023 में मां तुझे प्रणाम योजना की शुरुआत की। ठीक है, मां तुझे प्रणाम योजना के तहत राज्य के 10 से 20 वर्ष की आयु के युवाओं का चयन किया जाता है और उन्हें देश की अंतर्राष्ट्रीय सीमा का दौरा कराया जाता है। यहां पर यह बात याद रखिएगा, यहां पर सबसे पहले क्या है, मां तुझे प्रणाम जो है इसको क्या किया गया है, देश की सीमाओं की सुरक्षा के प्रति जागरूकता पैदा करने, राष्ट्र के प्रति समर्पण, साहस की भावना जागृत करने और युवाओं को अर्धसैन्य बलों के प्रति आकर्षित करने के उद्देश्य से 2013 में शुरू किया गया था, ना कि 2023 में। ठीक है, तो याद रखिएगा 2013 में शुरू किया गया था, मतलब ये भी गलत है। और घुमाना नहीं है, ठीक है, बल्कि सैन्य बलों के प्रति थोड़ा सा एक प्रेम या लगाव का भाव उत्पन्न करना है ताकि आगे चलकर वहां तक जाने की चाह लोगों के अंदर आए। ठीक है, देश की सेवा करने की एक तरह से भावना अंदर से जागृत हो, इसके लिए किया गया है। तो उत्तर हो जाएगा ना तो एक और ना ही दो। ठीक है, 2013 में स्टार्ट किया गया था और किस उद्देश्य से स्टार्ट किया गया था वो भी यहां पर स्पष्ट कर दिया गया है, याद रखिएगा। ठीक है, इस योजना के तहत 15 से 25 वर्ष तक के आयु वर्ग के युवाओं का चयन कर उन्हें देश की अंतर्राष्ट्रीय सीमा का भ्रमण कराया जाता है। लेकिन भ्रमण कराए जाने का उद्देश्य सिर्फ ये नहीं होता, ठीक है, कि उनको दौरा करा दिया जाए। ठीक है, यहां पर 10 से 20 है और यहां पर क्या कहा गया है, यहां पर 15 से 25 है। ठीक है, तो ये आपको यहां पर यदि 15 से 25 लिखा होता तो आप कह सकते थे कि भाई ठीक है, स्टेटमेंट सही है, लेकिन यहां पर लिखा है 10 से 20, तो 10 से 20 के आधार पर यह स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। मध्य प्रदेश राज्य हीमोग्लोबिनोथेरेपी मिशन कब शुरू हो गया? राज्य हीमोग्लोबिनोथेरेपी मिशन जो शुरू हुआ है 2021 में शुरू हुआ। ठीक है, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी द्वारा 15 नवंबर 2021 को जनजातीय गौरव दिवस के अवसर पर सिकल सेल एनीमिया की रोकथाम एवं उपचार के लिए राज्य हीमोग्लोबिनोथेरेपी मिशन का शुरुआत किया गया है। और सिकल सेल एनीमिया, ठीक है, सिकल सेल एनीमिया जो आपका उसको जिसको 2047 तक हमको क्या करना है, खत्म करना है, उसके लिए यहां पर क्या किया गया है, उसके लिए हीमोग्लोबिनोथेरेपी मिशन की शुरुआत 15 नवंबर 2022 को, सॉरी 15 नवंबर 2021 को शुरू की गई। और 15 नवंबर 2021 को, 15 नवंबर को हम क्या मनाते हैं, जनजाति गौरव दिवस के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। ठीक है, एशियाई जूनियर कैनो स्प्रिंट चैंपियनशिप 2024 का आयोजन कहां किया गया था? ये तो किया गया था भाई थाईलैंड में। ठीक है, कहां किया गया था? थाईलैंड में किया गया था। इसमें ज्यादा कुछ सोचने की आवश्यकता है नहीं। एशियाई जूनियर कैनो स्प्रिंट चैंपियनशिप 2024 14 से 16 जून तक थाईलैंड में आयोजित की गई, ये बात आपको दिमाग में रखनी है। With reference to Bhagwan Birsa Munda self employment scheme consider the following statement. Bhagwan Birsa Munda स्वरोजगार योजना के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। Under this scheme, financial assistance of 1 lakh to 50 lakh rupees for service and business. ठीक है, the eligibility is annual income of family should not be exceed RS 10 lakh. ठीक है, which of the statement given below is are correct. यहां पर यदि हम देखें तो ये बात बिल्कुल सही है कि आपको 10 से आपका 50, सॉरी एक से 50 लाख तक का क्या किया जाएगा, एक से 50 लाख तक आपको सर्विस और बिजनेस के लिए लोन उपलब्ध कराया जाएगा, ठीक है। और उसके अलावा यहां पर याद रखिएगा the eligibility is annual income, आपकी वार्षिक आय, आपकी वार्षिक आय जो है वो 10 लाख से कम नहीं होनी चाहिए, 10 लाख से कम होनी चाहिए, ये कहा गया, ठीक है। 10 लाख से कम होनी चाहिए, यदि 10 लाख से कम है तभी आप एलिजिबल होगे, अन्यथा आप एलिजिबल नहीं होगे, ये बात आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। इस योजना के अंतर्गत वर्ष 2024-25 के लिए सभी जिलों के सभी बैंकों के लिए वार्षिक लक्ष्य निर्धारित किए गए हैं। जिस भी बैंक को, जिस भी डिस्ट्रिक्ट में बैंक है, उन सारे बैंकों को एक निश्चित टारगेट दिया गया है कि भाई ये आपको तो करना ही है, ठीक है। इस योजना के तहत आपको लोन देना ही है, टारगेट निर्धारित कर दिए गए हैं। Consider the following statement. Pangolin एकमात्र ज्ञात स्तनधारी है जिसकी त्वचा पर बड़े कैराटिन स्केल होते हैं। पेंगोलिन आइसा में नहीं पाए जाते हैं, ठीक है। Pangolin are not found in Asia नहीं बल्कि एशिया है भाई, ठीक है, सॉरी एशिया है, ये आइसा लिख दिया गया गया एशिया में, ठीक है। तो यहां पर आपका उत्तर हो जाएगा क्या, एक, केवल एक, क्योंकि एशिया में आपको देखने को मिलते हैं और एशिया के साथ साथ ये आपको कहां देखने को मिलते हैं, एशिया के साथ साथ ये अफ्रीका में भी आपको देखने को मिल जाते हैं, एशिया प्लस अफ्रीका में देखने को मिल जाते हैं। ये बात सही है लेकिन ये गलत है। Only one is your right answer, केवल एक आपका क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा, केवल एक आपका सही उत्तर हो जाएगा, ये बात आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। The central government is running the Shri Anna Samvardhan Yojana to motive to motivate farmers to cultivate, ठीक है। इसके लिए हम क्या कर रहे हैं, आपके मोटे अनाज, और मोटे अनाज में क्या आता है, मिलेट्स, ठीक है। मिलेट्स को हम क्या कर रहे हैं, आपको प्रोत्साहित करने के लिए हम अन्न संवर्धन योजना की शुरुआत हमारे द्वारा की गई है, ठीक है। तो केंद्र सरकार किसानों को मोटे अनाज की खेती के लिए प्रेरित करने के लिए श्री अन्न संवर्धन योजना शुरू कर चुकी है, ठीक है। अगला question, the government of India has sanction an amount of 100 crore for the medical device park. तो मेडिकल डिवाइस पार्क लगना है विक्रमपुरी उज्जैन में। कहां लगना है? विक्रमपुरी उज्जैन में। और इसके लिए भारत सरकार के द्वारा 100 करोड़ रुपए की मंजूरी दे जा, दी जा चुकी है। ये कहां लगाया जाएगा? उज्जैन में मेडिकल डिवाइस पार्क लगाया जाना है, ठीक है। तो विक्रमपुरी जो औद्योगिक क्षेत्र है वहां पर मेडिकल डिवाइस पार्क के लिए 100 करोड़ रुपए की राशि मंजूर कर दी गई है, किसके द्वारा? बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट, ठीक है। चलिए, रानी दुर्गावती के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। उन्होंने अकबर के अत्याचारों के आगे झुकने से इंकार कर दिया। 24 जून उनकी शहादत के दिन को बलिदान दिवस के रूप में मनाया जाता है। कलिंजर के चंदेला राजपूत राजा कीर्ति सिंह चंदेला की एकमात्र संतान थी। उनके कॉन्टेक्स्ट में यदि बात करें तो यहां पर आप देखेंगे यहां पर यदि हम देखें तो इसका उत्तर जो हो जाएगा, अकबर के अत्याचारों के आगे झुकने से इंकार कर दिया था, बिल्कुल ठीक है। आपको यदि याद हो तो आसफ खां से इनका युद्ध हुआ था पंद्रह में, ठीक है, और पंद्रह में ही इनकी मृत्यु होती है, ये भी आपको पता होगा। तो यहां पर उत्तर के हिसाब से देखें तो एक और तीन आपका सही उत्तर हो जाएगा। यहां पर आप देखें 24 जून पंद्रह को मुगलों के खिलाफ लड़ते हुए अपनी तलवार से खुद को सीने में घोंप लिया था, शहीद हो गई थी रानी दुर्गावती, ठीक है। इनके नाम से आप जानते हैं, इनकी यदि हम आ, आ, कह सकते हैं कि एक समाधि की बात करें तो समाधि कहाँ है, जबलपुर बरेला ग्राम में आपको देखने को मिलती है, ठीक है। 24 जून को उनकी शहादत का दिन बलिदान दिवस के रूप में मनाया जाता है। रानी दुर्गावती का जन्म 24 जून 1524 को दुर्गा अष्टमी के दिन बांदा जिले में हुआ था। वह कलिंजर के चंदेल राजपूत राजा राजा चंदेल की इकलौती संतान थी। तो इस आधार पर आपका उत्तर क्या हो जाएगा, option number sorry option number D, option number D आपका सही उत्तर होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि तीनों ही स्टेटमेंट क्या है पूरी तरीके से सही है, तीनों ही स्टेटमेंट क्या है पूरी तरीके से सही है, ठीक है। तो उत्तर नंबर सी होगा ना कि उत्तर नंबर डी होगा ना कि सी, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। Consider the following statement with reference to kodo and kutki. कोदो और कुटकी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। वे छोटे बाजरे हैं, वे मध्य प्रदेश के स्वदेशी गोंड किसानों की पारंपरिक वर्षा आधारित कृषि प्रणालियों में केंद्रित हैं। अब देखिए, यदि कोई ये कह रहा है कि वो छोटे आ, मोटे अनाज हैं तो बिल्कुल सही है, छोटे बाजरे ही हैं, है ना, और दोनों ही स्टेटमेंट पूरी तरीके से सही हैं, दोनों ही स्टेटमेंट पूरी तरीके से सही हैं। कोदो कुटकी का बड़ी तेजी से क्या हो रहा है, सरकार इसको प्रोत्साहित कर रही है। मोटे अनाजों के कॉन्टेक्स्ट में यदि हम देखें तो बहुत कम पानी की आवश्यकता भी होती है, बहुत कम मेंटेनेंस की आवश्यकता होती है, बहुत कम पानी के आधार पर, बहुत कम सिंचाई सुविधा के आधार पर इस फसल को पकाया जा सकता है। पौष्टिक या कह सकते हैं न्यूट्रिशन के बेसिस पर देखें तो बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं। और वर्तमान में सरकार इसके लिए क्या कर रही है, श्री अन्न प्रोत्साहन योजना भी लेकर आई है, जिसके तहत कोदो और कुटकी जैसे मोटे अनाज उगाने वाले व्यक्तियों को प्रति किलो दस रुपए तक की आर्थिक सहायता उपलब्ध कराई जा रही है, ठीक है। न्यूनतम समर्थन मूल्य देने की बात भी कर दी गई है, है ना, मतलब एमएसपी देने की बात भी की गई है। मुख्यमंत्री ने रागी के समान कोदो और कुटकी के लिए बयालीस सौ नब्बे रुपए न्यूनतम समर्थन मूल्य देने का अनुरोध किया है, ठीक है। मध्य प्रदेश सरकार ने राज्य स्तरीय अभियान दस्तक सह दस्त रोको 2024 का शुभारंभ किया। दस्तक सह दस्त रोको, इसका शुभारंभ कहां से किया गया है? इसका शुभारंभ भोपाल से किया गया है, राजधानी से किया गया है। यह बात आपको दिमाग में रखनी है, ठीक है। तो उप मुख्यमंत्री जो राजेंद्र शुक्ल है, रीवा से संबंधित हैं, 25 जून को भोपाल में उन्होंने राज्य स्तरीय अभियान दस्तक सह दस्त रोको अभियान का शुभारंभ किया। और इसमें क्या है, बाल रोगों की पहचान तक उनका त्वरित उपचार या रेफर किया जा सके, इसके लिए यह प्रोग्राम चलाया गया है।
ठीक है, तो इस तरीके से ये आपके जून माह का जो current अफेयर था उसको हम लोगों ने आपके साथ डिस्कस किया। जून माह के current अफेयर में ज्यादातर क्वेश्चन वो थे जो हमारे वीकली current अफेयर में भी हम लोगों ने पढ़े हैं। वीकली current अफेयर में जो पेड क्लासेस होती हैं वहां पर भी आप देखते हैं सारे टॉपिक्स जितने यहां पर क्वेश्चन थे वो सारे टॉपिक्स आपके कवर किए गए थे, उन्हीं सारे टॉपिक्स से क्वेश्चन लिए गए थे, या हम ये कह सकते हैं कि उन्हीं सारे टॉपिक्स ही ऐसे थे जहां से क्वेश्चन बन सकते थे। तो सारी चीजें आपके साथ कवर की गई थी। उसके बाद भी इस वीडियो लेक्चर में हम लोगों ने थ्रू एमसीक्यू भी उसको पूरी तरीके से जून महीने के current अफेयर को एक तरह से कवर करने का प्रयास किया है। और मैक्सिमम प्रयास हमारा ये होगा कि अगली बार जुलाई महीने के current अफेयर को भी हम इसी तरह आपके सामने लेकर आए। तो मिलते हैं जून महीने के current अफेयर के साथ आपके साथ इसी प्लेटफॉर्म पर। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।